Hey welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में जानेंगे आप LinkedIn में अपना प्रोफाइल कैसे क्रिएट करेंगे। तो चैनल पे नए तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है। आप प्ले स्टोर में जाके LinkedIn को आपने वहाँ से इंस्टॉल कर लेना है, ओके। और आप डेस्कटॉप पे या लैपटॉप से कर रहे हैं तो आपने गूगल पे जाके सर्च कर लेना है LinkedIn और वहाँ से फिर साइन अप पे क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप मोबाइल से करेंगे फिर भी यही आएगा, ओके। तो सबसे पहले आपने इसमें ईमेल और फ़ोन नंबर डालना है अपना, आप दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपने पासवर्ड डालना है, ओके। पासवर्ड क्रिएट करना है एंड एग्री एंड ज्वाइन पे क्लिक करना है। आप डायरेक्ट ज्वाइन टू गूगल भी करेंगे तो आपके डिवाइस में जो भी जीमेल आईडी ओपन होंगी उससे आप डायरेक्ट साइन अप कर सकते हैं, ओके। उसके बाद नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पे आप देखेंगे first name and last name. तो आपने पहले अपना फर्स्ट नेम डाल लेना है, उसके बाद अपना लास्ट नेम डालना है, उसके बाद कंटिन्यू करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपको let's do a quick security check, तो आपको एक पजल यहाँ पे सॉल्व करना है, तो वेरीफाई में आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको कुछ पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपने इसको सॉल्व करना है। जैसे मेडक दिया है तो ये इस तरह से सही है ये, ओके। एंड सेकंड वाला पजल सॉल्व करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे आपका नेम आ जाएगा एंड नीचे आपको अपना कंट्री एंड रीजन डालना है, ओके। एंड यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डालना है, उसके बाद आपने नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको your profile helps you discover new people and opportunities, तो यहाँ पे मोस्ट रिसेंट जॉब टाइटल, तो यहाँ पे आप अपना जो भी अभी जॉब करते हैं वो डाल सकते हैं, नहीं तो नीचे ऑप्शन है I am a student, तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप स्टूडेंट पर क्लिक कर सकते हैं, ओके। उसके बाद आपने कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट आप देखेंगे कंफर्म योर ईमेल, तो यहाँ पे अपना ईमेल पे आपको एक, अगर आपने ईमेल डाला है तो ईमेल पे आएगा, मोबाइल नंबर डालता है, मोबाइल नंबर पे आपको एक कोड आएगा, वो कोड आपने यहाँ पे डालना है, ओके। उसके बाद आपने एग्री एंड कंफर्म पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आप देखेंगे are you looking for a new job, तो नॉट नाउ या येस, ये डिपेंड करता है, तो मैं यहाँ पे येस कर रहा हूँ। नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे जॉब टाइटल आपने डालना है, आप किस टाइप की जॉब ढूंढ रहे हैं, ओके। एंड यहाँ पे आपको जॉब लोकेशन डालनी है, उसके बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप पांच जॉब टाइटल डाल सकते हैं, उसके बाद आपने नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे get notified when new jobs are posted, तो यहाँ पे आप येस कर सकते हैं, मैं यहाँ पे, या आप पे डिपेंड करता है, आप नो भी कर सकते हैं, यहाँ से ऑफ या ऑन कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ उसके बाद, ओके। तो आपने इसको डन कर लेना है, ओके। यहाँ पे आप देखेंगे हमारी प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी है। आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे, इसमें आपने क्लिक करना है, तो यहाँ पे व्यू प्रोफाइल करके आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं, साइन आउट कर सकते हैं और एडिटिंग भी आप यहीं से कर सकते हैं। एडिट करना चाहते हैं अपनी प्रोफाइल को तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं, यहाँ से आप पिक्चर लगा सकते हैं, ओके। और बाकी जो भी एडिटिंग है यहाँ पे पेंसिल पे क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं, ओके। तो इस तरह की आपकी प्रोफाइल दिखेगी। बाकी आप इसको एडिट करना चाहते हैं और एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे पेंसिल का जो आइकन दिख रहा है आपको, इसमें आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको नेम वेम सब आ रहा है, एडिशनल नेम आप इसमें डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। एंड नीचे आप देखेंगे हेडलाइंस में करंट पोजीशन जो है और न्यू पोजीशन आप कोई डालना चाहते हैं तो न्यू पोजीशन पर क्लिक करके आप नई पोजीशन डाल सकते हैं। इंडस्ट्री आप यहाँ से अपनी सेलेक्ट कर लें। And education, add new education यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी स्कूलिंग या कॉलेज जो भी है सब कुछ आप इसमें डाल पाएंगे। ओके, एंड नीचे आप देखेंगे लोकेशन आप डाल सकते हैं, इसमें अपना डिस्ट्रिक्ट और ये सब डाल सकते हैं। एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अपने यूआरएल आप इसमें डालना चाहते हो तो डाल सकते हैं, ईमेल एंड वेबसाइट लिंक सब। ओके, उसके बाद आपने सेव कर लेना है। और नीचे आप यहाँ पे देखेंगे पीपल you may know, तो यहाँ पे वही लोग आपको दिखाई देंगे जो आपकी इंडस्ट्री से हैं और आपने या जो आपकी कंपनी से हैं वही लोग यहाँ पे दिखाई देंगे। आप उनमें कनेक्ट हो सकते हैं, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद आप उनको कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट हम इसमें जानेंगे नेक्स्ट ऑप्शन नोटिफिकेशन। यहाँ पे जो भी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देंगी, मैसेज, अगर आप यहाँ से मैसेजिंग कर सकते हैं। ओके, मैसेज में क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप मैसेजिंग कर सकते हैं किसी को भी। ओके, एंड नेक्स्ट है जॉब, यहाँ से आप जॉब ढूंढ सकते हैं। जॉब पे आपको क्लिक करना है जॉब ढूंढने के लिए। ऊपर यहाँ पे सर्च है, यहाँ पे आपने टाइटल सर्च करना है कौन सी जॉब आपको चाहिए एंड यहाँ पे सिटी डालना है। एग्जाम्पल के लिए मैं प्रोडक्शन मैनेजर की जॉब चाहिए मुझे। ओके, प्रोडक्शन मैनेजर एंड यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। यहाँ से आपने फिर सेल कंट्री या सिटी जो भी आपको डालना है डाल सकते हैं। मैं महाराष्ट्र में देख रहा हूँ तो मैं महाराष्ट्र इंडिया डाल लेता हूँ। आप कोई और जगह देख रहे हैं तो वहाँ का नाम आप यहाँ पे डाल के सर्च कर सकते हैं। ओके, आपने फिर सर्च करना है तो यहाँ पे आप देखेंगे production manager, okay, B to C mobile, तो यहाँ पे सब आ रहे हैं। जिसको आपने अप्लाई करना है उसमें आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बगल में भी आपको आ रहा होगा। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे आपको सारी कंपनीज दिखाई देंगी। ओके, तो यहाँ पे मैं senior production manager Mastercard, तो मैं इसमें क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे आप पूरा रीड कर सकते हैं, full time, mid senior level, क्या कितने एम्प्लॉयज़ हैं ये सब आपको दिखा रहा है। अगर आपको नीचे रीड कर लें पहले इसको आप पूरा जॉब टाइटल और ये सब कुछ इसमें दिया होगा आपको नीचे। ओके, इस तरह से अगर आपको अप्लाई करना है तो आपने फिर अप्लाई पे क्लिक करना है। यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है एंड कंटिन्यू कर लेना है उसके बाद। और आप चाहे तो ऊपर यहाँ पे कंपनी के नाम से भी सर्च कर सकते हैं एंड टाइटल के नाम से भी, जॉब टाइटल जो भी है। ओके, तो कंपनी लेते हैं जैसे विप्रो के लिए अगर आप सर्च कर रहे हैं, ओके, आपने फिर सर्च करना है तो आप देखेंगे यहाँ पे जो भी jobs हैं वो आ गई हैं। इसमें से आप किसी में भी एक को क्लिक कर लेते हैं अभी। ओके, एंड यहाँ पे अप्लाई का बटन है, अप्लाई पे क्लिक करना है।
उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे आप विप्रो की कैरियर साइट पे पहुँच गए हैं। यहाँ पे आप अप्लाई का बटन है, आपने अप्लाई करना है, इसको रीड करना चाहते हैं रीड कर सकते हैं, बट आपने पहले इसमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ओके, बाकी आप जिसमें भी अप्लाई कर रहे हैं आपको उसमें रजिस्ट्रेशन पहले अपने आप करना पड़ेगा, उसके बाद अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपको इंटरव्यू, ईमेल ये सब करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से आप किसी भी कंपनी में आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं LinkedIn से। एंड नेक्स्ट होम में आप यहाँ से फ़ोटोज़, वीडियोज़ एंड इवेंट जो भी आप यहाँ से पोस्ट कर सकते हैं। ओके, एंड पोस्ट यहाँ से राइट कर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से प्रोफाइल आप फॉलो भी कर सकते हैं किसी को। अगर आप अपडेट करना चाहते हैं यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल है, यहाँ से आप अपडेट भी कर सकते हैं। तो काफ़ी इजी है LinkedIn में प्रोफाइल बनाना या जॉब के लिए अप्लाई करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। And thanks for watching, see you in next video.